इन्तिजार भगवान का करना ही पड़ता है शवरी की तरह इसलिए प्रेम भगवान में समर्पन भगवान में विश्वास भगवान में एक भरोसा एक बल दूसरे की आवश्यक्ता ना फिर देखना फिर आपका ये प्रश्न खतम हो जाएगा कि भगवान हमारी सुनते नहीं ना सुनते हैं सुन पाएं इस लायक अभी हम नहीं हैं अभी हम इस योग नहीं हम अपने को योग बनाएं पर हम क्या आरोप लगाते हैं भगवान पर आप नहीं सुनते हो हम अपने योग गिता नहीं देखते कि हम कितने योग और अयोग हैं प्रीभक्तो नारजी समस्त तीर्चों में गए वरंदा बनाए भक्ती महरानी को दास देखा भागवत सनकादियों के माध्यम से भक्ती ज्यान वैराग्य को सुनवाई गई भागवत सुनते ही भक्ती ज्यान वैराग्य का दुख दूर हुआ नारजी ने सनकादियों से एक प्रश्न किया महराजी कोई पापी व्यक्ती भागवत सुनके तर सकता है क्या हाँ एक पापी का नाम है धुन्दकारी धुन्दकारी नाम का एक व्यक्ति है पिता का नाम आत्मदेव जी, मा का नाम धुन्दिली आत्मदेव जी के कोई संतान नहीं थी तो संत जीने एक फल दिया, वो फल पतनी को खिलाया पतनी ने गाय को खिला दिया गाय को पुत्र हो गया गौकरण जी और धुन्दकारी धुन्दली की बेहन का बेटा पैसों में खरीद लिया वही बना धुन्दकारी धुन्दकारी बड़ा होके अपने पिता पर अत्या चाल देखिए जीवन में जितना दुख है वो मिलकर रहेगा आपका बेटा कितना भी अच्छा हो आपकी पतनी कितनी भी अच्छी हो या बेटा कितना भी बुरा बेटे पतनी कितनी भी बुरी पती कितना अच्छा कितना बुरा जितना दुख आपके जीवन में आपका प्रारब्ध है जो भाग्य में आपको दुख या सुख मिला है उतना आपको उठाना पड़ेगा हसते उठाओ या रोते उठाओ इसलिए जीवन में जब दुख आए तो समझना चाहिए कि पाप समाप्त हो रहे हैं और जीवन में सुख आए तो समझ लो कि पुन्य समाप्त हो रहे हैं कट रहे हैं या तो पाप कट रहा है या तो पुन्य कट रहा है क्योंकि पाप और पुन्य का मिकसप ही ये सरीर है कुत्ते का सरीर पाप पुन्य से नहीं बना है केबल पाप से बना है गदह, सुवर, हाथी, घोडा का सरीर केबल पाप से बना है वो पाप यौनी है लेकन मनुष्य का सरीर पाप पुन्य दौनों के मिटेरियल से बना है दौनों पदार्थ से बना है जिसमें पाप भी भोगना है और पुन्य भी आप लोग जो जीवन में परेशान दुखी होते हैं सरीर का, दुख परिवार का, दुख पतनी का, दुख पतनी अच्छी नहीं पती अच्छा नहीं, बेटी अच्छी नहीं, बेटा अच्छा नहीं ये सारा दुख केवल आपके पाप का ही परिडाम है और जो सुख है वो आपके पुन्य का पाप पुन्य के सिवा कुछ भी नहीं है आप लोगों के पास कुछ होई तो बता या तो आप पाप का फल भोग रहे हैं या तो पुन्य का तीसरा क्या है अब तीसरा करने का मौका मिला है अब जो पाप पुन्य से परे है बताओ पाप पुन्य से स्रेष्ठ क्या है जोर से जोर से जोर से पाप और पुन्य से बड़ा है भगवान के चर्णों में सर्णा गती है प्रभू मैं आपका हूँ समर्पन हो जाना ये बड़ा है जब आप भगवान के चरणों में समर्पित हो गए तो फिर आप भगवान के हो गए और जो भगवान का हो गया मनसा वाचा कर्मना देखो होना अलग है आप लोग ना आपके जो दोस्त हैं सहेलिया हैं कई बार वो लोग क्या कहते हैं अरे साहब हम तो आपके लिए जान दे सकते हैं वो क्या कहते हैं हम तो आपके हैं पर जरूरत पढ़ने पर कोई फोन तक नहीं उठाता ऐसे देखो कहने को तो कोई भी कह दे के हम आपके हैं ऐसे ही आप लोग भगवान से क्या कह देते हैं प्रभू हम आपके हैं ऐसे कहने से ना होगा समर्पन का मतलब ये नहीं के कह दिया ना मन से वानी से कर्म से कह दिया तो हो गए भगवान के वैसे ही हो जाओ जैसे आप पत्नी पती की हो गई पती पत्नी के हो गया ऐसे हो जाओ